नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका kichha स्टेशन से बहुत बहुत स्वागत है। kichha स्टेशन पर अमृत भारत योजना में जैसा आप सब जानते हैं कार्य चल रहे हैं, धीरे धीरे हालाँकि कार्य हो रहे हैं, लेकिन अब आपको यहाँ पर जो कार्य चल रहे थे उसमें चीज़ें दिखने लगेंगी। यहाँ पर बाउंड्री वॉल का जो काम चल रहा था उसमें बाएँ हाथ पर प्लेटफॉर्म पर आप देख सकते हैं, ये एक नंबर का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर लोहे की रेलिंग्स लगा दी गई हैं। सामने kichha स्टेशन का साइन बोर्ड है और साथ ही साथ यहाँ पर कोच इंडिकेटर्स लगाने का काम वो पूरा हो चुका है। कोच डिस्प्ले सिस्टम उनको लगाया जा चुका है। kichha स्टेशन से ये वीडियो भेजा है भाई विकी वर्मा ने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बाउंड्री का काम किया जा रहा है उसमें रेलिंग्स यहाँ पर लगाई गई हैं। और kichha स्टेशन पर अभी जो kichha खटीमा हमारी रेल लाइन उसका जो काम होना है, ये जो प्रोजेक्ट है, इस पर अभी फ़िलहाल कुछ पता नहीं चल पा रहा है। और जैसे ही कुछ अपडेट्स आती हैं, अगर कार्य शुरू होगा, क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर्स यही जानना चाहते हैं कि kichha से खटीमा रेल लाइन का काम कब शुरू होगा, तो अभी काम यहाँ पर कुछ शुरू नहीं हुआ है। सामने की दिशा में जो एफओबी है, फुट ओवर ब्रिज, उसका कार्य धीरे-धीरे रफ्तार पकड़ रहा है। अभी हम आपको पैदल पुल के ऊपर से भी kichha स्टेशन का नज़ारा दिखाएँगे यहाँ पर, और क्या कार्य चल रहे हैं kichha स्टेशन पर, उसकी ताज़ा स्थिति क्या है, आपको हम दिखाने की कोशिश करेंगे आज के वीडियो में। अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। अभी प्लेटफॉर्म नंबर दो की दिशा में बाउंड्री वॉल यहाँ पर नहीं बनाई गई है, क्योंकि बहुत संभावना है कि अगर यहाँ पर दोहरीकरण होता है भविष्य में, जैसा कि न्यूज़ में भी आया है कि बरेली सिटी भोजीपुरा पहले दोहरीकरण वहाँ पर होगा और उसके बाद भोजीपुरा से लालकुआं तक सर्वे होना है, दोहरीकरण के लिए सर्वे कराया जाएगा जल्दी ही। तो अगर भविष्य में भोजीपुरा से लालकुआं जंक्शन तक दोहरीकरण होता है तो जो और ट्रैक, एक्स्ट्रा ट्रैक आएगा वो यहाँ पर इस दिशा में डाला जाएगा। सामने आप देख सकते हैं kichha स्टेशन की नई बिल्डिंग वो भी तैयार की जा रही है। दो नंबर प्लेटफॉर्म पर भी यहाँ पर कोच इंडिकेटर लग गए हैं। अब हम लोग पहली बार आपको फुट ओवर ब्रिज के ऊपर से, पैदल पुल के ऊपर से kichha स्टेशन का नज़ारा दिखा रहे हैं। दाएँ हाथ पर दो नंबर का प्लेटफॉर्म है और सामने बरेली सिटी से जो काशीपुर जाने वाली हमारी मेमू ट्रेन है वो खड़ी हुई है एक नंबर प्लेटफॉर्म पर। फुट ओवर ब्रिज पर रेलिंग्स लगाने का काम हो गया है यहाँ पर।
जीना बना लिया गया है। ऊपर चेकर्ड टाइल्स जो हैं यहाँ पर उनको लगाने का काम किया जा रहा है। पुल के ऊपर धीरे धीरे कार्य हो रहा है। अभी छत वगैरह लगेगी, लाइट्स लगेंगी और जो जीना है, स्टेयर केस है, इसमें भी टाइल्स लगाए जाएँगे। ऊपर से देखिए दूर पर पहाड़ियाँ दिख रही होंगी। सुबह बारिश हो चुकी है तो सामने हल्द्वानी काठगोदाम की दिशा की जो हमारी कुमाऊं की पहाड़ियाँ हैं वो नज़र आ रही हैं। ये kichha स्टेशन की जो पुरानी बिल्डिंग है उसके ऊपर भी आप देख सकते हैं सौर ऊर्जा के लिए सोलर पैनल्स यहाँ पर लगाए हुए हैं। यात्री ट्रेन को बोर्ड कर रहे हैं। अभी यहाँ पर शेल्टर वगैरह के भी कार्य किए जाएँगे। आने वाले समय में यात्री सुविधाएँ बढ़ाई जाएँगी। मेमू ट्रेन जा रही है काशीपुर की दिशा में, लालकुआं जंक्शन की दिशा में फ़िलहाल। ये जीने आप देख सकते हैं, स्टेयरकेस जो सीढ़ियाँ यहाँ पर तैयार कर ली गई हैं इस दिशा में। यहाँ पर ऊपर से आप देखिए सामने आपको सोलर पैनल्स दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि रेलवे की योजना है जितना भी संभव हो क्लीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी की दिशा में रेलवे चल रही है। और बाहर यहाँ पर तमाम ईंटा वगैरह ढेर है। तो ये जो सीढ़ियाँ हैं अभी इन पर भी चेकर्ड टाइल्स लगाए जाएँगे और यहाँ पर इसकी छत तैयार की जाएगी। तो ये एफओबी का जो काम है इसमें अब जीना बना लिया गया है। तमाम सरिया यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के लिए ढेर है और अभी नई बिल्डिंग का जो काम है यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये नई बिल्डिंग यहाँ पर kichha स्टेशन का जो नया भवन है तैयार किया जा रहा है, जिसमें वेटिंग हॉल वगैरह होगा। यात्रियों के लिए निरंतर सुविधाएँ बढ़ाई जा रही हैं, रेलवे प्रयास कर रहा है। तो ये नई बिल्डिंग है, अब आप देख सकते हैं ढोला खुल चुका है यहाँ पर। अभी इसकी फिनिशिंग होनी बाकी है, उसमें अभी मान के चलिए समय लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ढोला खुलने के बाद स्लैब किस प्रकार से दिख रहा है, बाहर कॉलम इस प्रकार से खड़े हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी रैंप वगैरह वो सब तैयार किया जाएगा अंदर आने के लिए जो दिव्यांगजन है, ताकि सुविधा से वो आ सकें मुख्य मार्ग से। और टिकट घर भी नई बिल्डिंग में शिफ्ट होगा आने वाले समय में। मिक्सर खड़ा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। सामने सड़क आपको दिखाई दे रही है जो कि आगे बाईपास पर निकल जाती है, जो kichha नैनीताल बाईपास है हमारा। तो यहाँ पर आप देखिए आगे की दिशा में सरिया के कॉलम्स आपको दिख रहे होंगे किस प्रकार से खड़े किए जा रहे हैं। अभी आगे जो इसका डिज़ाइन है स्टेशन का, kichha स्टेशन का, वो पूरा तैयार होगा। और यहाँ पर आने वाले टाइम में जो नई बिल्डिंग तैयार हो जाएगी तो यहाँ पर अभी शेल्टर वगैरह का भी मुझे लगता है कार्य होगा। यहाँ सामने आप देख सकते हैं पीछे की दिशा में गहरी फाउंडेशन खोद दी गई है पूरा और साइड में तमाम सारे ईंटों के चट्टे लगे हुए हैं ब्रिक्स के। तो यहाँ पर पूरी बाउंड्री जो है आगे की दिशा में ये तैयार की जाएगी, जो स्टेशन की हमारी मुख्य बाउंड्री होती है। और प्लेटफॉर्म की बाउंड्री यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी प्लास्टर हो चुका है, अभी इसमें पेंट होना बाकी है इस दिशा में। और रेलिंग्स भी यहाँ पर लगाने का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया गया है इस दिशा में। तो इस पर अभी पेंट किया जाएगा और काम अभी चल रहा है। हालांकि कार्य की गति बहुत धीमे है kichha स्टेशन पर, लेकिन धीरे धीरे सही कार्य आगे बढ़ रहा है। अमृत भारत योजना में ये सारे कार्य हो रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लंबी बाउंड्री तैयार की जाएगी हाईवे के बगल में, मुख्य सड़क के बगल में जो हमारे स्टेशन की बाउंड्री होगी। और पार्किंग वगैरह के लिए हो सकता है स्पेस कुछ यूज़ की जाए और कुछ में हो सकता है प्लांटेशन यहाँ पर वो लगाया जाए। अभी यहाँ पर जो तार वगैरह आ रहे हैं तो उसको ढकने के लिए इसमें ढक्कन भी लगाए जाएंगे। और यहाँ पर इस रेलिंग के बाद ये जो आप गैप देख रहे हैं बीच में, यहाँ पर ये बाहर से आने के लिए रास्ता यहाँ पर भी दिया जाएगा। जैसा विकी भाई बता रहे थे, यहाँ पर स्टेयर्स बनेगी, सीढ़ियाँ बनेगी भीतर आने के लिए प्लेटफॉर्म पर। तो यहाँ पर स्पेस छोड़ दी गई है ताकि जो प्लेटफॉर्म के दूसरे दिशा में लोग रह रहे हैं वो पैदल पुल से फिर क्रॉस करके स्टेशन को अपने गांव की तरफ जा सकते हैं। ऊपर आप देख सकते हैं कोच इंडिकेटर्स भी लग गए हैं, क्योंकि यहाँ पर सभी एक्सप्रेस सुपरफास्ट TRAINS जो हैं उनका ठहराव होगा kichha स्टेशन पर। और आने वाले समय में और TRAINS बढ़ेंगी जैसा संभावना है। रामनगर से लालकुआं जंक्शन से उम्मीद की जा रही है कि और TRAINS फेस्टिवल स्पेशल वो भी चलाई जाएंगी जल्दी। तो उसके लिए रेलवे कमर कस रही है, तैयारियां कर रही है। पहले इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया जा रहा है ताकि उसके बाद जब रेलगाड़ियों का संचालन हो तो कोई दिक्कत ना आए। और इज्जत नगर मंडल आने वाले समय में देखना होगा कि कौन-कौन सी नई TRAINS शुरुआत करता है इस रूट पर। और दोहरीकरण के लिए सर्वे कब से शुरू होता है, जो भोजीपुरा से लालकुआं जंक्शन तक किया जाएगा, उसकी भी जैसे ही कोई अपडेट आती है, जब वो कार्य शुरू होगा तो हम आपको उसकी भी अपडेट देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये था एक छोटा सा अपडेट kichha स्टेशन से।